नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य भर के एक सौ इक्यासी स्कूलों का रजिस्ट्रेशन हुआ रद्द। अब स्कूलों के पास ही शिक्षकों को आवास देगी सरकार। जापानी पर्यटकों को विशेष सुविधा देगी Bihar सरकार। Bihar के कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए खुशखबरी। पाकिस्तान खिलाड़ियों की सैलरी को लेकर पूर्व पाक कप्तान ने किया खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राज्य भर के एक सौ इक्यासी स्कूलों का रजिस्ट्रेशन हुआ रद्द। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति की नवगठित शशि निकाय की बैठक में समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा दिए गए फैसले के अनुसार समिति के द्वारा राज्य भर के एक सौ इक्यासी स्कूलों के रजिस्ट्रेशन को रद्द कर दिया गया है, जिनमें से तीन माध्यमिक स्कूल तो वहीं बाकी बचे एक सौ अठहत्तर अनुदानित माध्यमिक स्कूल हैं। बता दें कि समिति की ओर से यह काम रजिस्ट्रेशन नियमावली की अनदेखी करने पर लिया गया है। समिति के मुताबिक भूमि का मानक के अनुरूप नहीं होना, जांच पदाधिकारी का सहयोग नहीं करना, स्कूल के पूरी तरह से बंद होना और नामांकन शून्य पाए जाने पर तीन सरकारी स्कूल के रजिस्ट्रेशन को रद्द किया गया है, जिनमें पूर्वी चंपारण के ढेका स्थित बालिका उच्च विद्यालय, वैशाली के राजा पाकर स्थित मथुरा प्रसाद बालिका उच्च विद्यालय और जहानाबाद के भगवानपुर स्थित कन्या उच्च विद्यालय विर्रा शामिल है। वहीं दूसरी ओर जिन एक सौ अठहत्तर स्कूलों का रजिस्ट्रेशन रद्द किया गया है, उनमें स्कूल में क्लास, शिक्षक, लैब, कंप्यूटर, बिजली की व्यवस्था, शौचालय और शिक्षक और छात्राओं के लिए कॉमन रूम मानक के रूप में नहीं मिलने पर किया गया है। Brain stroke से मौतों के मामले में दूसरे नंबर पर है भारत। आज यानी कि उनतीस अक्टूबर को हर साल वैश्विक पैमाने पर brain stroke के कारण लगातार हो रही मौतों और विकलांगता के मामले को देखते हुए जागरूकता लाने के लिए विश्व स्ट्रोक दिवस के रूप में मनाया जाता है। बता दें कि उनतीस अक्टूबर दो हज़ार चार को कनाडा स्थित वैंकूवर में विश्व स्ट्रोक कांग्रेस के दौरान विश्व स्ट्रोक दिवस मनाने का फैसला लिया गया था। इसके बाद दो हज़ार छह में पहली बार विश्व स्ट्रोक दिवस मनाया गया था। वहीं बात करें विश्व स्ट्रोक दिवस दो हज़ार तेईस की थीम के बारे में, तो इसका theme together we are greater than stroke यानी हम सब मिलकर स्ट्रोक से भी बड़े हैं निर्धारित किया गया है। बता दें कि स्ट्रोक दिवस में लोगों को जागरूक कर स्ट्रोक के मामलों से होने वाली मौतों की संख्या को कम करना ही मुख्य उद्देश्य है। इस बीमारी से होने वाली मौतों में भारत पूरे विश्व में दूसरे नंबर पर है। अब स्कूलों के पास ही शिक्षकों को आवास देगी सरकार। Bihar सरकार के द्वारा करीब एक दशमलव सात शून्य लाख शिक्षकों की नियुक्ति के बाद उनके रहने को लेकर एक बड़ी राहत देने का फैसला लिया गया है, जिसके तहत सरकार की ओर से शिक्षकों को स्कूल के पास ही सरकारी आवास की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। मालूम हो कि Bihar सरकार की ओर से यह फैसला घर से दूर रहकर दूसरे जिलों या गाँव में पढ़ाने वाले शिक्षकों की परेशानी को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। Bihar सरकार की शिक्षा विभाग इसकी तैयारी में जुट गया है। बता दें कि शिक्षा विभाग की तरफ से इसके लिए विज्ञापन निकाला गया है और मकान मालिक और रियल एस्टेट कंपनियों से सुझाव भी मांगे गए हैं। मालूम हो कि Bihar सरकार की ओर से शिक्षकों को किराया भत्ता के रूप में आठ फीसदी राशि दी जाती है, लेकिन अब सरकार की ओर से यह सोचा गया है कि शिक्षकों को रेंट का पैसा देने के बजाय खुद मकान किराया लीज पर लेकर उन्हें उपलब्ध करा दिया जाए। ऐसे में अब शिक्षा विभाग मकान भत्ता का पैसा सीधे मकान मालिक को हर महीने उनके खाते में भेज देगी।
प्रधानमंत्री मोदी के मन की बात कार्यक्रम का 106वां एपिसोड। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अपने मन की बात कार्यक्रम का 106वां एपिसोड प्रसारित किया गया, जिसमें उन्होंने त्योहारों को लेकर जिक्र किया। पीएम मोदी ने कहा कि पूरे देश में त्योहारों की उमंग है, ऐसे में आप सभी को आने वाले त्योहारों के लिए बहुत बहुत बधाइयां। उन्होंने कहा कि खादी की बिक्री का लाभ हमारे बुनकर, हस्तशिल्प के कारीगर सबको मिल रहा है और यही तो लोकल फॉर वोकल अभियान की ताकत है। इस महीने की शुरुआत यानी कि गांधी जयंती के अवसर पर दिल्ली में खादी की रिकॉर्ड बिक्री हुई। त्योहारों में हमारी प्राथमिकता लोकल फॉर वोकल होनी चाहिए, क्योंकि हमारा सपना है आत्मनिर्भर भारत और इसे हम मिलकर पूरा करेंगे। इसके साथ उन्होंने बिरसा मुंडा का जिक्र करते हुए कहा कि नवंबर में भगवान बिरसा की जयंती है। 15 नवंबर को देश भर में जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा, जो कि बिरसा मुंडा की जन्म जयंती से जुड़ा है। बिरसा मुंडा के जीवन से हमें इसकी सीख मिलती है कि सच्चा साहस क्या है। उन्होंने कहा कि मैं आशा करता हूं कि देश की अधिक से अधिक युवा अपने क्षेत्र की आदिवासी विभूतियों के बारे में जानेंगे और उनसे प्रेरणा लेंगे। Chhath घाटों की निगरानी को लेकर हुई तैयारी शुरू। छठ महापर्व के दौरान गंगा नदी के घाटों पर श्रद्धालुओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। बता दें कि पटना के बड़े घाटों पर ड्रोन निगरानी की जाएगी। वहीं श्रद्धालुओं की सुरक्षा के लिए पुलिस को सिविल ड्रेस में भी तैनात किया जाएगा और साथ ही घाटों और पूजा क्षेत्र को सुविधाजनक और घटना मुक्त रखने के लिए पूजा समिति और स्थानीय लोगों की भी मदद ली जाएगी। बता दें कि मौके पर गंगा नदी के घाटों पर नदी गश्त के अलावा बचाव दल की टीम भी मौजूद रहेगी, जो घाटों पर भीड़ की गतिविधियों पर नजर रखने का काम करेगी। वहीं स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत सीसीटीवी कैमरे भी पहले से ही लगाए जा चुके हैं। पटना डिवीजन का आयुक्त कुमार रवि के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि घाटों तक पहुंचने वाली सड़कों को बाधा रहित और घाटों पर विशेष प्रकाश व्यवस्था, चेंजिंग रूम, पेयजल की व्यवस्था और यात्री शेड का निर्माण किया जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस साल छठ पर्व की शुरुआत 16 नवंबर को नहाय खाए के साथ हो रही है। इसके बाद 17 को खरना, 18 नवंबर को संध्या अर्घ्य एवं 19 नवंबर को सुबह का अर्घ्य दिया जाएगा। जापानी पर्यटकों को विशेष सुविधा देगी Bihar सरकार। जापान के सबसे बड़े ट्रैवल शो जाटा 2023 में शामिल Bihar के पर्यटन सचिव अभय कुमार सिंह के द्वारा Bihar पवेलियन पहुंचे पर्यटकों से कहा गया कि आप Bihar में पर्यटन के लिए आएं। Bihar की अद्वितीय सांस्कृतिक विरासत, ऐतिहासिक स्थलों और ऑफ बीट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की सैर करें। Bihar सरकार की पर्यटन विभाग के द्वारा आपको कई खास सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी। उन्होंने कहा कि जापानी पर्यटकों को Bihar आने के लिए आकर्षित करते हुए पर्यटन विभाग ने बुद्ध सर्किट पर पर्यटक सुविधाओं का काफी विस्तार किया है। इसके अलावा हमने हेल्पलाइन नंबर भी बनाया है ताकि पर्यटकों को सुविधा प्राप्त करने में कठिनाई न हो। बता दें कि कार्यक्रम में पर्यटन विभाग के पदाधिकारी केशरी कुमार और अभिजीत कुमार द्वारा ट्रैवल एंड टूरिज्म इंडस्ट्री से जुड़े निवेशकों और हितधारकों को Bihar में पर्यटन कार्यक्रम, नीतियों व योजनाओं के साथ ही पर्यटन उद्योग में निवेश के मौकों की भी जानकारी दी गई।
Bihar में Dengue का कहर जारी। Bihar में Dengue के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। इसको देखते हुए स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि राज्य भर में Dengue के मरीजों की संख्या चौदह हजार छह सौ उनचास पर पहुंच चुकी है। राज्य में पिछले 24 घंटे में Dengue के तीन सौ इक्यासी नए मामले सामने आए हैं। पटना में कुल Dengue पीड़ित मरीजों की संख्या छह सौ छियासी हो गई है। राज्य के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में 240 मरीज भर्ती हैं। बता दें कि Dengue मरीजों की संख्या को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की तरफ से राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों में Dengue वार्ड बनाए गए हैं, जिसमें बड़ी संख्या में मरीज भर्ती हैं। Bihar के कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए खुशखबरी। दीपावली के पहले राज्य कर्मियों एवं पेंशन धारकों के लिए वित्त विभाग के द्वारा महंगाई भत्ता में वृद्धि करने के लिए एक प्रस्ताव तैयार किया गया है, जिसे स्वीकृति के लिए जल्द ही राज्य मंत्री परिषद के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। ऐसे में अगर इस पर स्वीकृति मिलती है तो राज्य कर्मियों एवं पेंशन धारकों के लिए चार प्रतिशत अतिरिक्त महंगाई भत्ता की घोषणा हो जाएगी। मालूम हो कि वर्तमान में बयालीस प्रतिशत महंगाई भत्ता का भुगतान हो रहा है। ऐसे में चार प्रतिशत अतिरिक्त की स्वीकृति मिलने के बाद यह बयालीस प्रतिशत से बढ़कर छियालीस प्रतिशत हो जाएगा। मालूम हो कि इससे राज्य के लगभग ग्यारह लाख सहकारी सेवकों और पेंशन धारकों को लाभ मिलने वाला है। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी दर्जा देने के लिए Bihar Board लेगा परीक्षा। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा आयोजित किया जाएगा। इसको लेकर Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि इसको लेकर शिक्षा विभाग द्वारा परीक्षा समिति से संपर्क भी किया गया है। मालूम हो कि दोनों के बीच इसको लेकर कई दौर की बैठक भी आयोजित हो गई है, जिसमें परीक्षा से संबंधित तमाम पहलुओं पर विचार विमर्श किया गया है। इस परीक्षा को लेकर विद्यालय परीक्षा समिति भी अपने स्तर से इसकी तैयारी में जुट चुकी है। उल्लेखनीय है कि नियोजित शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षक बनने के लिए सक्षमता परीक्षा में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। अधिकतम तीन मौकों में नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा पास करने के बाद ही विशिष्ट शिक्षक का दर्जा मिलेगा, जो Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा बहाल शिक्षकों को मिलेगा। PMCH के अलावा Bihar के पांच अन्य अस्पतालों को किया जाएगा विकसित। बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar cardiological society of India Bihar इकाई के वार्षिक सम्मेलन कार्डिकॉन 2023 के दो दिवसीय सम्मेलन में पहुंचे, जहां उन्होंने सम्मेलन का शुभारंभ कर लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि PMCH में पाँच हजार चार सौ बासठ बेडों की स्थापना की जा रही है। तो वहीं इसके अलावा राज्य के पांच बड़े अस्पतालों में बेड की संख्या बढ़ाकर पच्चीस सौ की जा रही, जिसमें इंदिरा गांधी हृदय रोग संस्थान, Nalanda medical college, Patal Shri Krishna medical college अस्पताल मुजफ्फरपुर, अनुग्रह नारायण मेडिकल कॉलेज अस्पताल गया और दरभंगा मेडिकल कॉलेज अस्पताल दरभंगा शामिल है। सीएम नीतीश ने कहा कि पहले Bihar में केवल छह मेडिकल कॉलेज अस्पताल थे, जो अब बढ़कर तेरह हो गए हैं और राज्य में और भी मेडिकल कॉलेज की स्थापना का काम किया जा रहा है। इसके साथ ही उन्होंने समारोह में उपस्थित स्वास्थ्य सचिव संजय कुमार सिंह को निर्देश देते हुए कहा कि वह डायबिटिक सेंटर के रूप में न्यू गार्डनर रोड अस्पताल को सुपर स्पेशलिटी के रूप में विकसित करने का काम करवाएं।
Danapur में 23 नवंबर से चलेगी सेना भर्ती रैली। बीते दिन शनिवार को डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा सेवा के अधिकारियों के साथ विधि व्यवस्था की बैठक की गई, जिसमें दानापुर छावनी क्षेत्र की भर्ती निदेशक कर्नल करण मेहता के द्वारा यह जानकारी दी गई कि सेना भर्ती कार्यालय दानापुर में 23 नवंबर से सेना भर्ती रैली का आयोजन किया जाएगा, जो कि 3 दिसंबर तक चलेगा। इसमें लगभग 8000 अभ्यर्थियों के भाग लेने की संभावना है। उन्होंने बताया कि इसमें अग्निवीर महिला सेवा पुलिस की होने वाली महिला रैली भी शामिल है। ऐसे में अभ्यर्थियों के लिए सभी मूलभूत सुविधाओं का प्रबंध किया गया है। वहीं स्टेशन पर स्वागत केंद्र रैली संचालन के लिए नियंत्रण कक्ष की स्थापना की जाएगी और पर्याप्त संख्या में बसों की व्यवस्था रहेगी। इन सबके अलावा नगर परिषद दानापुर की ओर से 10 चलंत शौचालय तथा 4 सेट सीमेंटेड शौचालय की व्यवस्था भी की जाएगी और चिकित्सा दल भी रखा जाएगा। महिला रैली के लिए महिला डॉक्टर एवं नर्सिंग स्टाफ रहेंगे। इसके अलावा वाटर डिस्पेंसर एवं वाटर टैंकर की भी व्यवस्था की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दानापुर में होने वाले इस सेना भर्ती रैली में राज्य के सात जिलों के अभ्यर्थी भाग लेंगे, जिसमें सिवान, सारण, छपरा, गोपालगंज, वैशाली, पटना, बक्सर एवं भोजपुर के नाम शामिल हैं। अडानी पर सवाल उठाने वाले महागठबंधन की हकीकत आई सामने। उद्योगपति गौतम अडानी पर Bihar में सरकार चला रहे महागठबंधन के नेता लगातार आरोप लगाते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इसी बीच Bihar सरकार के द्वारा अडानी ग्रुप को न सिर्फ ठेका दिया गया है बल्कि फैक्ट्री लगाने की जमीन भी दी गई है, जिसको लेकर अब बीजेपी महागठबंधन पर लगातार हमलावर है। बता दें कि पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा कहा गया कि संसद में चीख चीख कर अडानी का विरोध करने वाले जदयू, राजद, कांग्रेस के नेताओं में यदि हिम्मत है तो वह Bihar में सीमेंट फैक्ट्री और स्मार्ट मीटर लगाने के लिए अडानी ग्रुप के साथ हुए समझौते को रद्द कर दे। नीतीश कुमार को ये जवाब देना चाहिए कि जब अडानी ग्रुप के खिलाफ मुहिम में जदयू ने कांग्रेस का साथ दिया तो उस ग्रुप को सत्ताईस दशमलव नौ नौ स्मार्ट मीटर लगाने और नवादा में सीमेंट फैक्ट्री लगाने के लिए उनकी सरकार के द्वारा बियाडा के माध्यम से 70 एकड़ जमीन क्यों दी गई। एक तरफ जहां विरोधी दल आरोप लगाने का काम करते हैं तो वहीं दूसरी तरफ उद्योग लगाने के लिए अडानी ग्रुप का रेड कारपेट welcome करते हैं। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की जांच समिति अडानी ग्रुप के विरुद्ध आरोपों की जांच कर इस समूह को क्लीन चिट दे चुकी है। इसके बावजूद भी इस मुद्दे पर संसद का पूरा सत्र क्यों बर्बाद किया गया, इसके लिए विपक्ष को माफी मांगनी चाहिए। Bihar से 1500 युवा अमृत कलश के साथ हुए रवाना। केंद्र सरकार की ओर से 15 अगस्त से शुरू किए गए मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहत आज यानी कि 29 अक्टूबर को Bihar से 1500 युवा अमृत कलश के साथ देश की राजधानी दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं। बता दें कि कार्यक्रम की पूर्णता के लिए पूर्व Bihar की राजधानी पटना में स्थित भाजपा मुख्यालय में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसका उद्घाटन Bihar बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी द्वारा किया गया। मालूम हो कि देश के लिए सर्वोच्च बलिदान देने वाले वीर शहीदों की याद में भारत सरकार की संस्कृति मंत्रालय के द्वारा इस अभियान की शुरुआत की गई थी। ऐसे में देश के कोने-कोने से लोग अपने गांव, कस्बों, शहरों और जिलों की मिट्टी और चावल के अमृत कलश लेकर इस अभियान के तहत दिल्ली पहुंचेंगे। बता दें कि इस अनोखी पहल में खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हिस्सा ले रहे हैं। वह इस कार्यक्रम में 31 अक्टूबर को हिस्सा लेंगे।
पाकिस्तान खिलाड़ियों की सैलरी को लेकर पूर्व पाक कप्तान ने किया खुलासा। वर्ल्ड कप में लगातार निराशाजनक प्रदर्शन कर रही पाकिस्तान टीम को इन दिनों काफी आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन अब इसी बीच पाकिस्तान के पूर्व कप्तान राशिद लतीफ के द्वारा एक बड़ा खुलासा किया गया है। बता दें कि पाकिस्तान की सरकारी टीवी चैनल पर बात करते हुए राशिद लतीफ के द्वारा कहा गया कि मैं इस तथ्य के बारे में जानता हूँ कि जब बाबर ने भारत से फोन और मैसेज किया तो उन्हें चेयरमैन जका अशरफ से कोई जवाब नहीं मिला। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों को वेतन नहीं मिला है, चेयरमैन कप्तान को जवाब नहीं दे रहे हैं और इस परिस्थितियों में हम टीम से क्या उम्मीद करते हैं। इसके साथ ही उन्होंने यह भी दावा किया है कि बोर्ड के कुछ वरिष्ठ अधिकारियों के द्वारा खिलाड़ियों को विश्व कप के लिए रवाना होने से पहले ही बता दिया गया था कि जिन केंद्रीय अनुबंधों पर हस्ताक्षर किए गए थे अब उसकी समीक्षा की जा रही है। हालांकि इसको लेकर उन्होंने कोई सबूत पेश नहीं किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मौजूदा विश्व कप में पाकिस्तान छह में से चार मैच हार चुकी है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव सात चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच एक रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित किया गया है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव चार चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव छह एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गुड़िया कुमारी मौर्य, गोनर शर्मा, रवि कुमार राम, पार्वती रॉय, नुनू गोलू कुमार, कुमोद कुमार, अनवर करीम खान, राकेश कुमार, प्रमोद कुमार, मोहम्मद फहीम, मदन कुमार मोहित, मोहम्मद आमिर, उमेश कुमार सिन्हा, मनीष कुमार, सिकंदर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में वर्तमान में प्याज की कीमत क्या है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।